ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि वीडियो है आने वाले सप्ताह यानी कि 23 से 29 September 2024 के साप्ताहिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह वृश्चिक के लिए? मेरा साप्ताहिक राशिफल प्रमुखतः चंद्रमा और उनकी गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज़ भागते हैं और सवा दो से ढाई दिन में राशि बदल लेते हैं। चंद्रमा मन के कारक होते हैं और जिस भी भाव में जाते हैं उसको बहुत एक्टिवेट कर देते हैं, इसलिए डे टू डे एक्टिविटीज़ पर चंद्रमा का बहुत प्रभाव होता है। और जब वो इतनी बार राशि बदलेंगे, जैसे आपके लिए वो इस हफ्ते यहाँ से सप्तम भाव से निकलकर नवम भाव तक का रास्ता तय करेंगे, तो इसमें वो कई भावों के साथ संपर्क में आएंगे, कई राशियों में जाएंगे, कई ग्रहों के साथ युति योग दृष्टि संबंध बनाएंगे। तो इन सब का क्या प्रभाव आपके जीवन पर रह सकता है, यही विवेचना करने का प्रयास मैं साप्ताहिक राशिफल में करूंगा। यदि आपकी लग्न राशि या चंद्र राशि वृश्चिक है, दोनों ही गाइडेंस के लिए अवश्य इस राशिफल को देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं इस अत्यंत महत्वपूर्ण साप्ताहिक राशिफल का। आ, कुछ विशेष उपाय भी वीडियो के अंत में बताऊंगा। शुरू करते हैं। चंद्रमा 23 तारीख को आपके सप्तम भाव में रहेंगे, यानी कि वृषभ में, टॉरस में, और 24 तारीख सुबह के 10 बजे तक उनका प्रवास यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का सप्तम में आना वैसे तो न्यूट्रल होता है, लेकिन यहाँ पर उच्च के चंद्रमा है। चंद्रमा जो आपके भाग्य स्थान के स्वामी हैं, चंद्रमा जो गजकेसरी योग बना रहे हैं, चंद्रमा जो गुरु के साथ बैठ रहे हैं गजकेसरी योग बनाकर, जो गुरु धन स्थान के और लक्ष्मी स्थान के स्वामी हैं। अत्यंत शुभ, अत्यंत शुभ प्रभाव दिख रहा है हफ्ते के शुरुआती भाग में ही। गजकेसरी योग की सकारात्मकता आएगी। भाग्य स्थान के स्वामी का उच्च का होना और लग्न को देखना भाग्य साथ, भाग्य का साथ प्राप्त करवाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है गजकेसरी योग की सकारात्मकता हफ्ते की शुरुआत ही बहुत सकारात्मक करेगी। धन की प्राप्ति होगी, अटके कार्य पूर्ण होंगे, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, जीवन में एक बैलेंस आएगा और आगे बढ़ने का जो रास्ता है वो भी क्लियर होगा। गुरु धनेश हैं और पंचमेश और चंद्रमा भाग्य स्थान के स्वामी हैं, यानी कि भाग्य पूरा साथ देगा लक्ष्मी प्राप्ति के लिए। तो हफ्ते का शुरुआती भाग तो आपके लिए अति विशेष दिख रहा है। केतु का प्रभाव है लाभ स्थान से, तो अगर धन कमाने के मामले में कुछ बदलाव लाना चाहते हैं, कुछ अलग करना चाहते हैं, तो अवश्य ये जो समय है आपका ये अच्छा रहेगा। हफ्ते का शुरुआती भाग तो आपके लिए श्रेष्ठ दिख रहा है। नवांश कुंडली अपने आप के बारे में समझने के लिए, आसपास की चीज़ों के बारे में समझने के लिए समय उत्तम है। दशमांश कुंडली कार्य क्षेत्र में सब ठीक है, लेकिन अपनी इमेज पर ध्यान दीजिएगा। कुछ ल्यूसिडली मत बोल दीजिएगा, कुछ ऐसा मत बोल दीजिएगा जो आपके या कहिए अनप्रोफेशनल हो, क्योंकि इमेज खराब हो सकती है। बिजनेस अच्छा है, अच्छा कार्य करने का मौका मिलेगा। लव लाइफ, अगर कुछ झगड़े चल रहे थे, कुछ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन थे, तो माफ़ करके एक दूसरे को आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। वैवाहिक जीवन थोड़ा सा शांति दिखाने की आवश्यकता है, यहाँ पर हर चीज़ पर रिएक्ट मत कीजिएगा। स्टूडेंट्स की जहाँ तक बात है, अपने ऊपर से थोड़ा सा ट्रस्ट कम हो रहा है, इसको वापस लाइए। सेहत, जिनको लिवर का, गॉल ब्लैडर का, किडनी का प्रॉब्लम है, ध्यान दें। जिनको जोड़ों का दर्द है, दिक्कत होगी, इनडाइजेशन भी रह सकती है। सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, आइडियाज़ बहुत आएंगे, मन बहुत एक्टिवेट रहेगा, क्रिएटिव रहेगा। 24 तारीख सुबह के 10 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके अष्टम भाव में, यानी कि मिथुन में, और 26 तारीख शाम के 6 तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का अष्टम भाव में आना बहुत अच्छा नहीं माना जाता। नवमेश है, उनका अपने स्थान से 12वें में जाना ये पिताजी के लिए भी बहुत अच्छा नहीं माना जाता, और यहाँ पर जीवन में अनिश्चितता थोड़ी सी आती ही है। अच्छी चीज़ ये है कि मंगल के साथ हैं और मंगल विपरीत राजयोग बना रहे हैं और मंगल लग्नेश भी हैं, तो ये प्रोटेक्शन देंगे। अटके हुए कार्य बन सकते हैं, रुका हुआ पैसा आ सकता है, अचानक से पैसा आ सकता है, लीगल कार्यों में भी चीज़ें आगे बढ़ सकती है, लेकिन मन बहुत चंचल रहेगा। लग्नेश और चंद्रमा दोनों ही अष्टम में है, ये सेहत के लिए भी अच्छा प्रभाव नहीं है। इंजरी के योग बनते हैं, मानसिक वेदना के योग बनते हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है गुस्सा बहुत आएगा। वृश्चिक वाले थोड़ा गुस्से वाले होते हैं, लेकिन यहाँ पर तो आपको खुद ही नहीं पता चलेगा कि कब आपको गुस्सा आ गया और कब वो ज़ीरो से हंड्रेड तक पहुँच गया। तो अपने एंगर पर कंट्रोल कीजिएगा। बहस बहुत हो सकती है लोगों से। देखिए, कुछ ऐसे मौके आते हैं जब चंद्रमा ऐसे भाव में होते हैं, आप कितना भी कोशिश करें, लोग आपसे बहस करने की कोशिश करेंगे। तो राशिफल का यही औचित्य होता है कि एक आपके सबकॉन्शियस माइंड में वो बात रहे कि यहाँ पे मुझे बहस नहीं करनी, तो कन्फ्रंटेशन, आर्ग्यूमेंट्स यहाँ पर अवॉइड कीजिएगा। धन प्राप्ति अचानक से हो सकती है, उसमें कोई दो राय नहीं है। आध्यात्मिक भी काफ़ी फील करेंगे और आध्यात्म के प्रति रुचि भी आपकी यहाँ पर बढ़ सकती है। बस मैं यही कहूँगा, वाणी पर कंट्रोल, गुस्से पर कंट्रोल, और कोई भी बड़ा निर्णय लेने से भी आपको दूर रखना पड़ेगा अपने आप को। नवांश कुंडली बता रही है कि यहाँ पर सुनने की ज़्यादा आवश्यकता है रेदर देन बोलने की, यानी कि कम बोलिएगा। दशमांश कुंडली, कार्यक्षेत्र में अगर किसी की मदद चाहिए तो मांग लीजिएगा, बजाय कि काम खराब हो जाए। बिजनेस ठीक है, सब कुछ अच्छा दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, बल्कि कोई नया काम यहाँ पर आ सकता है। लव लाइफ, एक ही प्रॉब्लम दिख रही है लव लाइफ में कि आ, आप शायद एक दूसरे को आ, समझ नहीं पा रहे, मतलब कि पुरानी ही बातों पर झगड़े होते रहते हैं और उसके कारण दिक्कत बढ़ रही है। वैवाहिक जीवन की जहाँ तक बात है, ठीक है टाइम, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं दिख रहा, बस कोशिश कीजिएगा कि अपने कम्युनिकेशन में क्लैरिटी रखें। स्टूडेंट्स, अच्छा टाइम है, बहुत अच्छा टाइम है, एक सकारात्मकता की अनुभूति हो रही है। एक कैसे कहते हैं ना कि एक रे ऑफ होप मिल जाना, तो जिनको कोई रास्ता नहीं दिख रहा था ये समय उनको कोई नया रास्ता दिखाएगा। सेहत, इन्फेक्शंस, गले के रोग, बीपी की प्रॉब्लम, नसों के रोग तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका भाग्य स्थान बलि है, ये अच्छी चीज़ है। भाग्य स्थान का बलि होना यानी कि अनिश्चितता तो रहेगी, लेकिन भाग्य साथ देगा निकलने के लिए। 26 तारीख शाम के 6 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके नवम भाव में, यानी कि कर्क राशि में, अपनी खुद की राशि में, और सप्ताह के अंत तक उनका प्रवास यहीं पर रहेगा। चंद्रमा का नवम भाव में आना वैसे ही अच्छा होता है, और क्योंकि अपनी खुद की राशि में है तो ये और भी अच्छा आपके लिए दिख रहा है। ये वो समय है जब आपको कई प्रकार के लाभ प्राप्त होंगे, भाग्य का साथ मिलेगा, और क्योंकि यहाँ से चंद्रमा तीसरे घर को देखेंगे, यानी कि आपके अंदर हिम्मत भी बहुत रहेगी, आपके अंदर आइडियाज़ भी बहुत आएंगे। जो हफ्ते का मध्य भाग था उससे एकदम बाहर निकलकर, उस अनिश्चितता से एकदम बाहर निकलकर बहुत अच्छे कार्य करने में समर्थ रहेंगे। तो हफ्ते का अंतिम भाग आपके लिए अच्छा है, भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। लक्ष्मी योग बन रहा है क्योंकि लक्ष्मी स्थान के स्वामी लक्ष्मी स्थान में है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि यहाँ पर चंद्रमा पर कोई बहुत बुरा प्रभाव भी नहीं है, और चंद्रमा जब किसी नेगेटिव प्रभाव से रहित रहते हैं तो एकदम अपना जो सकारात्मक प्रभाव है, यानी कि शुभता, सौंदर्यता, लग्जरीज, करुणा, इन सब का जो उनका प्रभाव है वो खोल कर आता है। तो हफ्ते का अंतिम भाग भी आपके लिए अच्छा है। बॉसेस से थोड़ा सा संवेदनशीलता बढ़ सकती है, तो आराम से बात कीजिएगा। नवांश कुंडली सब ठीक दिख रहा है, बस एक ही प्रॉब्लम लग रही है कि गुस्सा हफ्ते के अंतिम भाग में भी ज़्यादा आएगा। दशमांश कुंडली कार्य क्षेत्र में सब ठीक है, लेकिन एक ही दिक्कत है कि आप बहुत आगे की सोचेंगे रेदर देन कि अपने काम पर फोकस करें। बिजनेस के हिसाब से थोड़ी सी प्रॉब्लम यह है कि आपकी सोच बहुत सीमित हो गई है इस टाइम पे। ये वो समय है जब आपको आपको अपनी सोच को बढ़ाना पड़ेगा। लव लाइफ की जहाँ तक बात है, आ, कुछ नया स्टार्ट करना पड़ेगा, यानी कि कुछ नयापन आपको लाना पड़ेगा अपने रिलेशनशिप में, अन्यथा चीज़ें बहुत बोरिंग सी दिख रही हैं। वैवाहिक जीवन शांत रहिएगा, ईगो मत दिखाइएगा। अगर ईगो दिखाया तो वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम्स बहुत आएंगी। स्टूडेंट्स, मैं ये तो नहीं कहूँगा बहुत बुरा समय है, भाग्य का साथ तो मिलेगा, लेकिन बहुत इनसिक्योर से फील करेंगे और इसके कारण अपनी ही प्रॉब्लम बढ़ाएंगे, यानी कि इनसिक्योरिटीज़ आपके ऊपर थोड़ी सी हावी हो सकती है। नवम भाव के चंद्रमा है जो पंचम से पंचम है, तो थोड़ी साधना आदि करेंगे, मंत्र जाप करेंगे तो जो इनसिक्योरिटीज़ है इससे निकल पाएंगे। सेहत के अनुसार जोड़ों का दर्द, गले के रोग, कफ रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव सॉरी धनस्थान बली है, तो ये बता रहा है कि धन का आगमन तो होगा। उपाय के स्वरूप में हनुमान चालीसा का तीन बार पाठ कीजिएगा और बजरंग बली को मिश्री का भोग लगाइएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।